संभल में हायातनगर थानाच्षेतर के ग्राम लहरा कमंगर निवासी जफर पुत्र सलार बक्ष ने बीते दो साल पहले बबलुवा कासिम के साथ स्क्रेब का कारुबार कर उनके गोदाम शिकारपुर जनपद बुलंद शहर में लाखो का स्क्रेब बेचा था आरोप है कि बबलुवा कासिम ने पुराने पैसे में से बचे चार लाख पचपन हजार में तीन लाख देकर बाकी रकम आगे माल लेकर आने पर अदा करने का वादा कर लिया जिस पर पीडित भरोसा कर पीते पांच महपूर वो फिर गोदाम पर साड़े तीन लाख का माल पहुचा दिया जिस कारण पीडित का गोदाम पर हिसाब करने पर पांच लाख 11,270 रुपे बकाया निकला जिस पर पीडित से कहा गया कि तुम्हारे पैसे दो चार दिन में दिये जाएंगे कितने रुपे दे आपके मेरे पांच लाख 11,000 रुपे अब पैसे देने क्या कह रहा है अब पैसे देने को पोतबाद साबने बुलाया हमने तो पांच लाख माला कि यहिए इक्ताल में तोछाओा क्या स्काय crush jest जैसापकी ऐस्पी थी फिर मुलागात होई थी तो उन्होंने क्या स्वंहें चाया कोता है चायत भी सुचाइट अठता काम कर सिकायत खि giving देखती रहिए दीबी भारती समचार नजर हर खबर पर